गवर्मेंट नौकरी ऑफिशल में आप सब का स्वागत है आज फिर एक नई अपडेट के साथ आया हूँ जो केंट बोट का सौली से मेडिकल ऑफिसर क्लर्क फायर मैन वाल मैन और मजदूर की पोस्टे निकाली गई हैं बंपरवरतिया हैं आईए इस पोस्ट के बारे में ड स्टार्टिंग डेट मार्च ते स्टार्ट हो गई हैं मई 15 महीं तक चलेंगी आप इसको ऑनलाइन माद्यम से अपलाई कर सकते हैं www.canboardrecruit.org की वेफसाइट पर जाकर ऑफिसल वेफसाइट पर जाकर ऑनलाइन अप्लिकेशन ही इसमें लिये जाएंगे सारी पोस्टों के ल यह मेरे में जानते इसमें पहली पुस्ट निकाली गई है वो अ अगली पोस्ट जो एक सरे टेक्नीशन मजदूर आवल्व मैंड की पूस्टे और इसमें जो पोस्टें सब गुरुप D, गुरुप C दोनों है और सफाई वाले की निकाली गई है तो इसमें जो है आपको अप्लाई करना है 15 मही के पहले-पहले हर पोस्ट का हम डिस्क्रिप्शन डिटेल में जानते हैं इसमें मेडिकल आपसिसर के लिए पेस्केल 15,600 से 40,000 तक दिया जाएगा जिसमें एक ही पोस्ट है और कलर के लिए आपको 20,000 तक दिया जाएगा जिसमें एक ही पोस्ट है टोटल पोस्ट एक ही है और फायर में के लिए आपको 20,000 तक दिया जाएगा प्लस 19,100 का ग्रेट पे भी दिया जाएगा जिसमें एक ही पोस्ट है फायर येर कार्ड में भी आपको 20,200 तक दिया जाएगा जिसमें आपको ग्रेट पे दिया जाएगा 32,000 तक का तो इसमें जो पोस्टें आपको दी गई है उसकी डिटेल में डिस्क्रिप्शन लिंक में दे जूँगा आप उसको अप्लाई कर सकते हैं और इसको नोटिफिकेशन को अच्छे पढ़ लें और इसमें जो पोस्टें निकाली गई हैं टोटल पोस्टें वह आपको यहीँ देख सकते हैं एकस्लिट टैक्नीशन में आपको जो गेट पह दिया जाएगा पांचाजार से इनीजार तक दिया जाएगा जिसमें ग्रिड ग्रेट पे आपका 800 बने गाजयाए और मच्दूर की पोस्टो के लिए भी अपको 10 680 पर दिया जाएगा आप देख सकते तक दिया जाएगा और स्टार्टिंग सेली 4900 तक हो सकती है 1300 को आपको ग्रेट पे दिया जाएगा वही सफाई वाले वाल्मेंट की एक पोस्टर सफाई वाले की दो-दो पोस्टे दी गई है तो ये सारी पोस्टो को आप ऑनलाइन माद्जम से अपलाई कर सकते हैं www.cantboard.recruit.org की वेफसाइट पर जाकर और और इसमें जान जेनी वाली बात ये हैं कि इसमें जो हर पोस्टो का एक्जाम कंड़क्ट होगा और बात करते हैं essential qualification की हर पोस्टो की तो medical officer में आपको mbbs होने चाहिए clerk में आपको 10th pass होने चाहिए और clerk में आपका typing test लिया जाएगा 30 word per minute English का typing test 25 word per minute Hindi का typing test और आपको word processing knowledge of word processing आपको होने चाहिए clerk के लिए वही fireman की बात करें तो fireman में आपको 10 12th pass होने ज़रूरी है है और इसमें आपको home guard का member होना भी जरूरी है और आपको basic training होने चाहिए home guard की तब ही आप fireman के लिए apply कर सकते हैं इसमें physical standard दे गया है fireman का जिसमें hide 165 cm और chest 80 cm और expansion के साथ 85 cm आपका chest होने चाहिए वहीं eyesight 6 by 6 होने चाहिए without glass और weight 52 kg तक होना चाहिए वहीं barrier guard की बात करें तो barrier guard में भी आपको कम तकम 10th pass होना चाहिए है जिसमें physical standard आपका दे दिया गया है hide 165 cm चाहिए 79 without expansion 84 with expansion यह physical standard दे दिया गया है वहीं एक से technician की बात करें तो आपको 10th pass होना चाहिए और एक डिप्लोमा होना आपको कम ते कम 8th pass होना चाहिए कोई भी government institute से और आपको थोड़ा experience में मांगा है वहीं wallman की post की बात करें तो wallman wallman में में आपको कम ते कम 8th pass होना चाहिए और आपको plumber water fitting fitting का knowledge होना चाहिए वहीं सफाई वाले के लिए आपको भी 8th pass कम से कम होना चाहिए वहीं एज limit की बात करें तो यहां एज limit दे दी गई है आप इसका link में description में दे दूँगा आप इसको अच्छे से पढ़ लेना पूरी डिटेल एंस्ट्रक्शन अच्छे से पढ़ लेना वहीं एज limit मेडिकल ऑफिसर क्लर fireman की आठ से तीस एर क्लर की आठ से अठारा से पच्चेस एर दी गई फायर में की अठारा से पच्चेस एर बेरियर का सफेनिंगे जोड़िए चाहीज कह स Contract कि तो मोडोब सेलेक्शन में मेडिकल ऑफिसर का इंटर्वीो होगा ऑल्ली इंटर्वी उपन्ट होगा मेडिकल ऑफिसर का जिसको इम बड्यूपीस क्वालीफिकेशन इसका करें तो सोस्थे होगा जो सोम होगा जिसमें नभे मिनटत द्याएंगे तैस्ट लिए जाएगा थाठीव पर मिनिट हिंदी का ट viperman की बात करें में तो इसमें आपको स्किल्ट होगा और संव का अप्जिक्टिव टाइब इए जाएंगे वहाई बैरियर गार्ड की बात करें तो इसमें भी आपको स्किल्ट होगा और सौ्ध्र एक exam connect होगा जो objective type होगा जिसमें 90 मिनट दिया जाएंगे वहीं एक्सरे टेक्नीशन की बात करें तो इसमें भी आप objective type exam होगा वहीं मजदूर की पूश्ट की बात करें तो इसमें आपका physical or trade test होगा साथ ही में आपका एक exam भी लिया जाएगा जिसमें 100 marks का exam होगा 90 मिनट के लिए वाल में की बात करें तो इसमें आपका physical or trade test होगा water fitting plumbing skill आपकी इसमें चेक की जाएगी और इसमें आपको 100 marks का objective type exam देना पड़ेगा जिसमें 90 मिनट में लेंगा सफाई वाले के लिए भी आपका physical trade test के साथ एक exam होगा objective type जिसमें 100 marks का जिसमें 90 मिनट दिया जाएगे लगबख सारी पोस्टों के लिए आपका एक exam लिया जाएगा जिसमें आपको वायमार्ट सीट और question पेपर दिया जाएगा 90 मिनट दिया जाएगे हार question एक एक नमबर का होगा और माइनस मार्किंग भी वन बाई फॉर्थ होगी तो स्कीम पोस्ट की बात करें तो medical officer के लिए के वल इंटर्व्य होगा क्लर के लिए एक्जाम होना है तो एक्जाम में जो आपका स्लेवर्थ यहां बता दिया गया है कि सौ मार्क्स के जो अब्जेक्टिव टाप आएंगे वह जन्रल इंटेलिजेंस जन्रल अवेरनेस न्युमेरिकल एप्टिट्यूड इंग्लिस कंप्रेजन और कंप्यूटर टेस्ट से आएंगे जैसे कि आप यहां दे सकते हैं फायर मेंड में भी आपको जन्रल इंटेलिजेंस जन्रल रीजनिंग नुमेरिकल एप्टिट्यूड इंग्लिस कंप्रेजन नौलेज ऑफायर फायर्फाइटिंग के इसलेवर्थ से आएंगे और बेरियर गार्ड में ुआसे होगा और एक्सरे टेक्नीजेंड की बात करें जिसमें भी आपको जन्रल इंटेलिजेंग अव्यर्फाइटिट्यूड इंग्लिस कंप्रेजन नौलेज ऑफ य्जिदि अपका पेपर आएगा हर ट्रेट्रेट का पेपर उसके ट्रेट्रेट के नौलेज ऑफ टूल और एकुपिमेंट यूजट के उपर आपके सो कोश्चन आएंगे अब्जेक्टिव टाइप जिसको आपको करना पड़ेगा जैसे कि मैंने कहा था हर्ट ट्रेट के कोडिंग स्लेवर्स है वाल में में भी नॉलेज ऑफ वाटर फिटिंग प्लंबिंग का के कोश्चन कि आसकते हैं है तो सारे कोश्चनों का मांक्स इकुली डिवाडत सारे कोश्चन अ-एक न gin,बर के होंगे और मांक्स कोगे और इसमें जिरो पॉन्वाइफ नेगी ahट करने पर यह वोइन बं बाई-फोट मैं नेगेम मार्क एंगे harggie चार कोश्चन गलत करने पर एक नमबर कटेंगे वहीं स्लेवर्स ऑफ इक्डामिनेशन मैंने उपर बता दिया गया है कि जनरल इंटेलिजन में नॉन वर्वल वर्वल रीजनिंग जनरल एवेर्नेस में हिस्ट्री कल्चर जियोलोजी करेंट अफेर्स भी आएंगे नुमेरि में डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इसको आप डिटेल पढ़ लेना एप्लिकेशन फी की बात करें तो यू आर की अप्लिकेशन फी 500 है एससी की निल है ओबीसी की 500 है और फीमेल की 100 है और एक सर्विसमेंगी 500 है वही पी एच के टिगरी की कोई फीज नहीं लगनी है फ सब्सक्रिकेशन ही लिया जाएगा इसकी लाज डेट 15 माई रखी गई है 15 माई के पहले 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 आपको अप्लाई करना प्रिंट आउट ले लेना है वही एड्मिट कार्ट कॉल लेटर आपको में वेफसाइट www.canboard.org की वेफसाइट पर बता दिया जाएगा तो आप वेफसाइट को रेगुलर चेक करेंगे तो आपको एड्मिट कार्ट का लिंक वहां आपको बता दिया जाएगा मौड ऑफ सेलेक्शन की बात करें तो इसमें मेरिट कट अफ कि रहेगी आपके एक्जाम आपके आपने जो एक्जाम दिया उसके अकॉर्डिंग जो अब्ले है रिशेंट फोटोग्राफ एक्जाम के टाइम जब रिटेन एक्जाम आपका लिया जाएगा और यहां सब एलिजवीटी क्रैटेरिया सब बता दिया गया इसको आप बच्छे से पढ़ लेना 90 मिनट का आपको एक्जाम होगा सो कुश्चन आएंगे 1 by 4 माइनस होगी और अल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं कि अप्लाई करने का प्रोसीजर में बता दूंगा कर आप कोई दिक्कत आती है तो अप्लाई करने की भी एक अलग वीडियो बना दूंगा यह सारे रूल चन रेगुलेशन दिये गए हैं आप इसे पढ़ लेना यहां लिख हैंगी अप इसको अच्छे पढ़ लेना इसमें जो डॉकिमेंट इपलोट डॉकिमेंट वेटिविकेशन ओंलाइन अप्लीकेशन में जो क्यों डॉकिमेंट लगेंगे वह बता दिये गया हैं इसमें अप्ल्चूटर जन्रेटरे अबिकेशन फॉर्म डिसब्लिटी फॉर सब आप लगेंगे वही आप देख लेना यहां रिजेक्शन का बता दी गए कि क्या क्या करने से आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है अब यह सब अच्छे से पढ़ लेना डिटेल में यहां दिया हुआ है अपलाई करने का प्रोसीजर है www.canboardrecruit.org की वेबसाइट पर जाकर पंद्रह मई के पहले पहले अपलाई कर सकते हैं वही स्टैप अप प्रोसीजर की बात करें तो इंपॉर्टन इस्ट्रक्शन यह सब डिस्क्रिप्शन में मैं इसकी लिंक देदूं आप इसको पढ़ लेना वही केटेगरी यहां दे दी प्रोसीजर की अप्लाई प्रोसीजर जो है आपको www.canboard.org की वेबसाइट में पंद्रह मई के पहले पहले जाकर वाहां न्यू रेजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा यहां लिखी हुए अप्लाई प्रोसीजर आप इसे दे सकते हैं फिर वहां को कसॉली सेलेक्ट करना आज आपको द्रॉप डॉप डाउन नीचे ऑफ्शन में आ जाना पड़ेगा आपको अपना मोबाईल नंबर डालने के बाद आपको और ऑलोट करेंगे और फी पेमेंट करेंगे यहां और आपको फॉर्म फिल हो जाएगा इसकी closing date के पहले पहले 15 अभ़ी के पहले आपको करना है वहीं आप fee पे credit card, debit card से कर सकते हैं और scan image और signature JPG format में 20-40KB की image होना चाहिए और signature 10-20KB के अंदर का होना चाहिए अफिसल वेफसाइट देदी गई है www.canvot.org गवर्मेंट नौकरी ऑफिशल को लाइक करें सब्सक्राइब करें शेर करें यहां डेली गवर्मेंट जॉपकी अपडेट आपको दिए